फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है कॉर्ड लेंथ। आज के वीडियो में हम जानेंगे कॉर्ड लेंथ क्या होता है और इसको किस तरीके से निकाला जाता है formula के ज़रिए। तो चलिए जानते हैं। अगर हमारे चैनल पे आप नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और आप हमारी हर नई आने वाली वीडियोज़ को सबसे पहले देख पाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो कॉर्ड लेंथ का जो formula होता है वो होता है sine half degree into radius into two, ये है इसका formula, ठीक है। और इसके इसके ज़रिए से किस तरीके से निकालना है, चलिए मैं आपको लाइव एग्जांपल देके दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपने एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किया तो उसको कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग तरह तरह के कमेंट करते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो अगर आपको दिक्कत हो रहा है बेसिक इन्फॉर्मेशन अगर आपको जानना है तो डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से Fitter Ki Puri Jankari, आपको उसमें सब कुछ जो है मिल जाएगा, ठीक है। और फेसबुक पेज पे जाके लाइक कीजिए, क्योंकि वहाँ पे मैं फार्मूलाज वगैरह अपडेट करता रहता हूँ। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल भी दिखाऊंगा इस वाइट पेपर में। तो उसके लिए यहाँ पे मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ टू इंच का, ठीक है। तो टू इंच का जो ओडी होता है वो सिक्सटी एम एम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सिक्सटी एम एम का एक ड्रॉ करता हूँ। ये हो गया सिक्सटी एम एम, ठीक है। इसका हाफ हो गया तीस एम एम। तो ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे साठ एम एम इसका डाया है। यह है साठ एम एम, ठीक है। तो इसका हमें कॉर्ड लेंथ निकालना है, ठीक है। मान लीजिए हमको अगर यहाँ से यहाँ निकालना है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, तो हमारा कॉर्ड लेंथ कितना आ जाएगा, जितना हमारा डाया है उतना आ जाएगा साठ एम एम, ठीक है। अगर हमको यहाँ तक निकालना है यहाँ से यहाँ तक तो कितना आएगा वो भी हम अभी देखेंगे, आपको बताएंगे। या अगर आपको यहाँ से यहाँ निकालना है, ठीक है, तो भी अभी हम आपको दिखाएंगे। तो उसके लिए आपको डिग्री मालूम होना चाहिए कि हम निकाल रहे हैं उसका डिग्री क्या है, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले हमको क्या करना होगा, सबसे पहले मैं आपको ये वाला एग्जांपल निकाल के दिखाता हूँ यहाँ से यहाँ कि साठ एम एम जो है वो साठ एम एम आता है या नहीं, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे साइन हाफ डिग्री, मतलब कि आपको डिग्री लेना है, तो यहाँ पे मैं डिग्री आपको कंफर्म कर देता हूँ। ये यहाँ से जीरो मान लीजिए, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक नब्बे होता है, और यहाँ से यहाँ फिर नब्बे, मतलब कि वन एटी डिग्री, और फिर यहाँ से यहाँ एक चक्कर में थ्री सिक्सटी डिग्री, मतलब कि पूरा एक जो सर्कल होता है वो थ्री सिक्सटी डिग्री का होता है, पूरा तीन सौ साठ डिग्री का होता है। तो हमको निकालना यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब कि इतना का हमको कॉर्ड लेंथ निकालना है, तो उसका एक सौ अस्सी डिग्री में हमारा आएगा, ठीक है। तो एक सौ अस्सी डिग्री हमको लेना पड़ेगा, तो एक सौ अस्सी डिग्री डिवाइड टू करना पड़ेगा क्योंकि हाफ डिग्री हमारा। उसके बाद इंटू रेडियस, अब बात करते हैं रेडियस की, तो इसका डाया कितना है, साठ एम एम, तो इसका रेडियस, तो रेडियस निकालने का formula होता है, मैं बता देता हूँ, डायामीटर डिवाइड टू अगर करते हैं तो रेडियस होता है, ठीक है। तो रेडियस निकालने के लिए डायामीटर डिवाइड टू करना पड़ता है, मतलब कि हमारा फुल डाया है साठ, इसका हाफ करेंगे तो तीस हो जाएगा। तो रेडियस हो गया तीस एम एम इंटू टू, ठीक है। अब साइन वन एटी डिग्री का मान कितना होता है, sorry sine one eighty divide two करेंगे तो हो जाएगा साइन नाइन्टी डिग्री इंटू तीस और दो को गुना करेंगे तो साठ हो जाएगा, ठीक। तो साइन नाइन्टी डिग्री का वैल्यू कितना होता है, एक होता है। तो यहाँ पे साइन नाइन्टी डिग्री के जगह पे एक रख दिया, इंटू सिक्सटी इंटू सिक्सटी, मतलब कि साठ एम एम इसका आंसर हो गया। देखो मतलब कि यहाँ से यहाँ अगर हम कॉर्ड लेंथ निकालते हैं तो साठ एम एम आता है, ठीक है। चलिए अब हम इसको निकाल कर देखते हैं। तो इसको निकालने के लिए सबसे पहले हमने आपको क्या बताया कि हमको डिग्री मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो डिग्री हम इसको सपोज कर लेते हैं नब्बे डिग्री, ठीक है। इतना का अगर हमको निकालना है कितना है, नब्बे डिग्री, तो चलिए उस हिसाब से देखते हैं हम निकाल के। तो साइन हाफ डिग्री into radius into two, ठीक है। तो साइन हाफ डिग्री मतलब कितना, ये हमारा नब्बे डिग्री में है, आप देख सकते हैं नब्बे डिग्री, तो इसको हम डायरेक्ट फोर्टी फाइव कर सकते हैं, मतलब हाफ डिग्री इंटू are मतलब कि रेडियस। तो अब यहाँ पे रेडियस हम कितना लेंगे, तो रेडियस हमारा है वही तीस एम एम इंटू टू, ठीक है। तो साइन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू कितना होता है, तो साइन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू होता है zero point seven zero seven one point होता है, तो सेवन टू हम डायरेक्ट ले लेते हैं into thirty into two sixty, और जब इसका हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा लगभग फोर्टी टू एम एम, ठीक है। फोर्टी टू पॉइंट फाइव आ रहा है, लेकिन फोर्टी टू ही मानते हैं। तो चलिए इसको देखते हैं एक बार हम चेक करके कि ये फोर्टी टू है या नहीं है। तो थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ आपको ताकि क्लियर दिखे। तो ये देखिए, मैं यहाँ से देखिए आप देख सकते हैं बराबर फोर्टी टू आ रहा है, देखिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। चलिए मैं आपको एक दो एग्जांपल और दे देता हूँ यहाँ पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने एक एल्बो ड्रॉ किया है टू इंच का, ठीक है। तो इसका हमें कॉर्ड लेंथ निकालना है, मतलब कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक का हमें कॉर्ड लेंथ निकालना है इसका। तो कैसे निकालेंगे चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले तो हमको ये पता है कि ये 90 डिग्री का एल्बो है और यहाँ से यहाँ जो है वो 90 डिग्री में है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, चलिए आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले ये हमारा साठ एम एम का इसका डाया है एल्बो का, तो उस हिसाब से हमको इसका पूरा जो है वो हमको पता करना होगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको चारों तरफ हम घुमा देते हैं इस तरीके से, ठीक है। देखिए ये एक बड़ा सा सर्कल बन गया है। तो अब देखते हैं कि इसका पूरा कितना है। तो आपको मैं बताता हूँ यहाँ पे देखिए यहाँ से यहाँ तक कितना है साठ एम एम, और इधर कितना है फोर्टी फाइव एम एम, तो कितना हो गया one hundred five M M, ठीक है। और इधर भी one hundred five M M. चलिए देख लेते हैं यहाँ से यहाँ तक, ये देखिए तो कितना हो गया टू हंड्रेड टेन, मतलब कि 210 है यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। तो अब देखते हैं इसका फार्मूला क्या है। तो sine half degree, half degree बोले तो 45, क्योंकि ये 90 डिग्री का एल्बो है तो उसका हाफ करेंगे तो 45 इंटू आर, आर बोले तो रेडियस मतलब कि 105 इंटू टू। तो साइन 45 डिग्री का वैल्यू आपको पता ही होगा, zero point seven zero seven two into two one zero. तो इसका जब हम कैलकुलेशन करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा one forty eight M M. चलिए देखते हैं इतना है या नहीं है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे बिल्कुल जो है ये one forty eight M M आया है। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ आपको, देखिए देख सकते हैं आराम से। देखिए 150 तक हमारा स्केल है, 148 बराबर आ रहा है।